भामाशाह प्रणाली के तहत आईएफएमएस के माध्यम से राज्य क्रियान्वयन एजेंसियों द्वारा पब्लिक डिपॉजिट अकाउंट से संचालित की जाने वाली योजनाओं के तहत लाभार्थियों को लाभ हस्तांतरित ई पेमेंट प्रक्रिया से जोड़ा जाएगा, जिससे लाभार्थियों तक पहुंचने वाले बेनिफिट्स पर प्रभाव, नियंत्रण तथा पारदर्शिता रखी जा सके। गत वर्ष निर्माण विभागों के लेन देन को आईएफएमएस के माध्यम से कोषालयों से एसोसिएट किया गया। इसे आगे बढ़ाते हुए लेन देन से संबंधित प्रशासनिक एवं वित्तीय स्वीकृतियां, कार्यादेश, जी शेड्यूल्स, मेजरमेंट बुक्स आदि को भी प्रभावी नियंत्रण के साथ चरणबद्ध रूप से ऑनलाइन सिस्टम से व बिल तैयार करने की प्रक्रिया से भी जोड़ी जाएगी। वर्तमान में राज्य के राजस्व जमा की ऑनलाइन सुविधा तिरालीस बैंक के माध्यम से नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के जरिए उपलब्ध करवाई जा रही है। इसी क्रम में मैनुअल रिसीट को भी ई मोड पर लाया जाएगा, जिससे जमाकर्ताओं द्वारा उनकी अप्रोच में आने वाले एजेंसी, बैंक की राजस्थान में स्थित किसी भी शाखा में नकद, डिमांड ड्राफ्ट अथवा बैंकर चेक से राजस्व जमा करवाया जा सकेगा। तहसील मुख्यालयों पर स्वतंत्र उपकोष की आवश्यकता को देखते हुए तहसील धोरीमन्ना, सीठाधारी, सेडवा, बाड़मेर, आनंदपुरी, सज्जनगढ़, बांसवाड़ा, जसवंतपुरा, चितलवाना, जालोर, अरई, अजमेर, भोपाल सागर, जोधपुर, मासलपुर, करौली और किशनगढ़, रेनवाल, जयपुर में नवीन उपकोषों की स्थापना की जाएगी। साथ ही पुष्कर, अजमेर, रामसर, शिव, बाड़मेर, उदयपुर बाटी, झुंझुनू, ओसिया, जोधपुर, फतेहगढ़, जैसलमेर, जहाजपुर, भीलवाड़ा, कपासन, चित्तौड़गढ़, पाटन, झालावाड़, बसवा, दौसा, सांगोद, कोटा, सपोटरा, करौली, सायला, जालोर, संगरिया, हनुमानगढ़, सैपऊ, धौलपुर, बीदासर, चूरू एवं किशनगंज बारा में नवीन उपकोष भवनों का निर्माण आठ करोड़ पचास लाख रुपए की लागत से करवाया जाएगा। कर्मचारी कल्याण। सातवें वेतन आयोग की सिफारिशों के परिप्रेक्ष्य में राज्य कर्मचारियों को देय लाभ हेतु गठित राज्य स्तरीय कमेटी ने अपना कार्य प्रारंभ कर दिया है। इस संबंध में कमेटी की सिफारिश प्राप्त होने पर शीघ्र ही निर्णय लिया जाएगा। हमने सुराज संकल्प में 50 वर्ष से अधिक आयु के राजकीय कर्मचारियों के वार्षिक स्वास्थ्य जांच का प्रावधान किए जाने की घोषणा की थी। वर्तमान में 50 वर्ष से अधिक आयु के राजपत्रित अधिकारियों के लिए तीन वर्ष में एक बार स्वास्थ्य जांच का प्रावधान किया हुआ है। आगामी वर्ष में 50 वर्ष से अधिक आयु के अराजपत्रित कर्मचारियों को भी तीन वर्ष में एक बार निःशुल्क स्वास्थ्य जांच की सुविधा प्रदान की जाएगी। सार्वजनिक निर्माण विभाग, वन विभाग, जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग, जन संसाधन विभाग, इंदिरा गांधी नहर परियोजना, सिंचित क्षेत्र विकास विभाग, आयुर्वेद विभाग के ऐसे कार्य प्रभावित कर्मचारी जो अन्य पद पर नियुक्त हैं और वर्तमान में स्टोर मुंशी के पद पर कार्य कर रहे हैं, उनकी मांग है कि उन्हें स्टोर मुंशी के पद पर नियुक्त किया जावे। उनके लिए पृथक से सेवा नियम बनाए जाकर पात्रता अनुसार स्क्रीनिंग उपरांत स्टोर मुंशी के पद पर पदस्थापित किया जाएगा।
सार्वजनिक निर्माण विभाग, वन विभाग, जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग, जन संसाधन विभाग, इंदिरा गांधी नहर परियोजना, सिंचित क्षेत्र विकास विभाग, आयुर्वेद विभाग में कार्यरत ऐसे कार्य प्रभारित कर्मचारी जो कि 9, 18 और 37 वर्षीय चयनित वेतनमान अथवा अश्योर्ड करियर प्रोग्रेशन ले रहे हैं, उनकी लंबे समय से पदनाम परिवर्तन की मांग को ध्यान में रखते हुए पृथक से सेवा नियम बनाए जाकर केवल नए पदनाम दिए जाएंगे। कर प्रस्ताव। अध्यक्ष महोदय, आपकी अनुमति से अब मैं प्रस्ताव सदन से समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। ये कर प्रस्ताव ये कर प्रस्ताव भारत सरकार के वित्त मंत्री महोदय की इस घोषणा को ध्यान में रखते हुए प्रस्तुत किया जा रहा है कि देश में शीघ्र ही अप्रत्यक्ष कर हेतु नवीन कर व्यवस्था जीएसटी लागू की जानी संभावित है। अध्यक्ष महोदय, संविधान का 101वां संशोधन अधिनियम लागू किया जा चुका है, जिसके परिणाम स्वरूप राज्य में लगने वाले VAT, entry tax, luxury tax and entertainment tax के स्थान पर एकीकृत कर प्रणाली गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स लागू किया जाना प्रस्तावित है। मैं सदन के प्रति धन्यवाद ज्ञापित करती हूं कि जीएसटी के क्रियान्वयन हेतु संविधान संशोधन विधेयक पर सदन द्वारा अपनी सहमति दी गई है। जीएसटी को लागू करने हेतु राज्य सरकार द्वारा सभी आवश्यक कार्रवाई की जा रही है और मैं सदन को याद दिलाना चाहती हूं कि हमने वर्ष 2006 में सभी के सहयोग से राज्य में सफलतापूर्वक वैट लागू किया था। हमने वर्ष 2014-15 के बजट में माननीय उद्योग मंत्री की अध्यक्षता में जीएसटी कंसल्टेशन कमेटी गठित किए जाने की घोषणा की थी। इस समिति द्वारा उद्योग तथा व्यापार जगत के जीएसटी लागू करने के संबंध में विचार विमर्श किया जा रहा है तथा उनके सुझावों को जीएसटी काउंसिल के समक्ष रखा जा रहा है। वाणिज्यिक कर विभाग के जीएसटी की तैयारियों के क्रम में आमजन व स्टेक होल्डर्स को जागरूक करने के उद्देश्य से वाणिज्यिक कर विभाग व उद्योग विभाग के अधिकारियों को सम्मिलित करते हुए डिस्ट्रिक्ट लेवल कंसल्टेशन कमेटी का भी गठन किया है, जिसके अंतर्गत जिला स्तर पर स्टेक होल्डर्स के साथ वर्कशॉप्स का आयोजन किया गया है। मुझे सदन को ये बताते हुए हर्ष है कि राजस्थान राज्य के लगभग 80 प्रतिशत पंजीकृत व्यवहारियों द्वारा जीएसटी माइग्रेशन हेतु प्राइमरी इनरोलमेंट करा लिया गया है। राज्य के सभी अधिकारियों को जीएसटी के प्रस्तावित कानून संबंधी प्रशिक्षण दिया जा चुका है। राज्य के 75 अधिकारियों को आईटी मास्टर ट्रेनर के रूप में प्रशिक्षित किया गया है, जो जीएसटीएन के संबंध में अधिकारियों तथा स्टेक होल्डर्स को प्रशिक्षण देंगे। राज्य में जीएसटी लागू करते समय डीलर्स को आने वाले समस्याओं के निराकरण के लिए संभाग तथा जिला स्तर पर जीएसटी हेल्प डेस्क, जयपुर में सेंट्रलाइज्ड कॉल सेंटर तथा जीएसटी सिमुलेशन सेंटर स्थापित किया जाना प्रस्तावित है। जीएसटी व्यवस्था में राज्य सरकार को सर्विसेज पर करारोपण का अधिकार प्राप्त होगा, जिससे राज्य का टैक्स बेस बढ़ने के साथ साथ कार्यप्रणाली में आईटी का रोल भी बढ़ेगा। जीएसटी व्यवस्था में मॉडल जीएसटी लॉ के अंतर्गत अधिकारियों के पदनाम में भी परिवर्तन प्रस्तावित हैं। जीएसटी के शीघ्र लागू होने की दिशा में वाणिज्यिक कर विभाग के काडर का पुनर्गठन किया जाना प्रस्तावित है। जीएसटी लागू करने के क्रम में प्रक्रिया संबंधी सुधार और कदम। जीएसटी लागू होने से पूर्व VAT, entry tax, luxury tax and entertainment tax अधिनियम के अंतर्गत 2015-16 तथा आगामी वर्ष के कर निर्धारणों के शीघ्र निष्पादन के लिए डीम्ड असेसमेंट स्कीम लाया जाना प्रस्तावित है। वैट अधिनियम के तहत सर्राफा, gems and stones, petroleum retail outlets and tent dealers आदि के लिए कॉम्पोजिशन स्कीम्स जारी की गई हैं। कई व्यवहारी इन कॉम्पोजिशन स्कीम्स का विकल्प लेने के पश्चात कुछ शर्तों की यथा समय पालना नहीं करने के कारण इन योजनाओं का लाभ प्राप्त नहीं कर सके। प्रस्तावित जीएसटी के लागू होने के परिप्रेक्ष्य में ऐसे व्यवहारियों को राहत दिया जाना प्रस्तावित है। वैट और सीएसटी नियमों में संशोधन, टैक्स एडवाइजरी कमेटी की बैठक में प्राप्त सुझावों तथा अन्य माध्यमों से प्राप्त ज्ञापनों पर विचार करते हुए व्यवहारियों की कठिनाइयों को दूर करने के उद्देश्य से VAT, CST, entry tax and entertainment tax अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों में आवश्यक संशोधन व कुछ नवीन अधिसूचनाएं जारी किया जाना प्रस्तावित है। वर्तमान में वैट नियमों के अंतर्गत एपेलेट अथॉरिटी के समक्ष ऑनलाइन अपील प्रस्तुत करने के प्रावधान हैं। किन्हीं कारणों से व्यवहारी पूर्व में ऑनलाइन अपील प्रस्तुत नहीं कर सके। ऐसे व्यवहारियों द्वारा पूर्व में प्रचलित प्रावधानों के अनुरूप अपील प्रस्तुत करने पर उसे मान्यता दिए जाने के साथ ही अपील आवेदन के एक्नॉलेजमेंट की कॉपी तथा चालान आदि दस्तावेजों की हार्ड कॉपी एपेलेट अथॉरिटी के समक्ष प्रस्तुत किए जाने के प्रावधान किया जाना प्रस्तावित है। वर्तमान में वैट और सीएसटी रूल्स के अंतर्गत घोषणा पत्र ऑनलाइन जनरेट किए जाने के प्रावधान हैं। ऐसे घोषणा पत्रों को जनरेट करते समय उनमें अंकित की जाने वाली सूचना में त्रुटि होने पर ऐसे त्रुटिपूर्ण घोषणा पत्रों को निरस्त किए जाने हेतु वर्तमान में अधिकतम एक वर्ष की अवधि में आवेदन किया जा सकता है। कई बार घोषणा पत्र में त्रुटि एक वर्ष के पश्चात भी जानकारी में से आती है। अतः इस व्यवहारिक समस्या को देखते हुए इस अवधि को दो वर्ष किया जाना प्रस्तावित है। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट संबंधी संशोधन। वर्तमान में कॉन्ट्रैक्टर्स जिन्होंने वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट के अंतर्गत एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट प्राप्त किए किया हुआ है को अतिरिक्त कार्य या भुगतान मिलने पर एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट में संशोधन करने हेतु 60 दिवस में आवेदन करना होता है। व्यवहारिक कठिनाइयों के कारण कई बार इसमें विलंब हो जाता है। ऐसे मामलों में राहत देने के लिए प्रावधान किया जाना प्रस्तावित है। अवार्डर को फॉर्म वैट 40E ऑनलाइन सबमिट किए जाने के प्रावधान वर्ष 2015-16 से लागू किए गए हैं। प्रथम वर्ष होने के कारण कई अवार्डर्स ने इस फॉर्म को सबमिट करते समय त्रुटि की है। वर्तमान में फॉर्म्स जिसमें त्रुटि हो गई है को संशोधित करते करने हेतु तीन माह का समय उपलब्ध है। अतः ऐसे अवार्डर्स की समस्याओं के निराकरण के लिए सोलह पंद्रह सोलह के लिए फॉर्म वैट फोर्टी ई में संशोधन किए जाने हेतु समयावधि इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह तक बढ़ाया जाना प्रस्तावित है।
कॉन्ट्रैक्टर्स के लिए टीडीएस का प्रमाण पत्र फॉर्म वैट 40E के आधार पर सिस्टम से स्वतः जनरेट होता है। इस कारण से फॉर्म वैट 40E में संशोधन करने पर टीडीएस प्रमाण पत्र भी संशोधित हो जाता है, जिससे कारण व्यवहारियों को रिटर्न भी संशोधित करना होता है। अतः रिटर्न के फॉर्म वैट 11 को संशोधित करने की समय सीमा दिनांक 15/4/2017 तक बढ़ाया जाना प्रस्तावित है। प्रवेश कर यान पर 2% की दर से एंट्री टैक्स दिनांक 8/3/2016 से लागू है। राज्य के व्यवहारियों के हितों को ध्यान में रखते हुए यान को एक्सक्लूसिवली जॉब वर्क के लिए राज्य में लाए जाने पर एंट्री टैक्स में दिनांक 8/3/2016 से ही छूट दिया जाना प्रस्तावित है। सूक्ष्म एवं लघु उद्यम जीएसटी से के प्रस्तावित मॉडल लॉ के प्रावधानों के से समानता रखने तथा राज्य के छोटे मैन्युफैक्चरर्स जो समा, सामान्यतः सूक्ष्म एवं लघु उद्यम की श्रेणी में आते हैं को सुविधा प्रदान करने के उद्देश्य से 50 लाख रुपए तक के टर्नओवर वाले मैन्युफैक्चरर्स के लिए कॉम्पोजिशन का विकल्प दिया जाना प्रस्तावित है। ऐसे व्यवहारियों के लिए टर्नओवर पर कर की दर 2% किया जाना प्रस्तावित है। नागौर में निर्मित हैंडमेड टूल्स व केवल राष्ट्रीय बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त है। गत वर्ष इस उद्योग को बढ़ावा देने के लिए अधिकतम 80 रुपए बिक्री मूल्य तक के कुछ श्रेणी के हैंड टूल्स को दिनांक 1/4/16 को कर मुक्त किया था। कॉम्बिनेशन प्लायर भी एक ऐसा ही हैंड टूल है, अतः 80 रुपीस तक के कॉम्बिनेशन प्लायर को दिनांक 1/4/2016 से कर मुक्त किया जाना प्रस्तावित है। राज्य सरकार द्वारा सूक्ष्म एवं लघु उद्योग को सीएसटी एक्ट के अंतर्गत रियायती कर दर का लाभ अधिसूचित किया गया है। एक ही मालिक द्वारा ऐसे भिन्न भिन्न उद्यमियों उद्यमों की स्थापना पर किए गए निवेश को क्लब किए जाने के संबंध में स्थिति स्पष्ट नहीं होने से व्यवहारियों को रियायती कर दर का लाभ प्राप्त करने में कठिनाई आ रही। इस समस्या का प्रावधान समाधान करने के उद्देश्य से उक्त अधिसूचना में स्पष्टीकरण जोड़ा जाना प्रस्तावित है। इंसेंटिव स्कीम 1987 के अंतर्गत लाभ देने वाली लेने वाली यूनिट्स को योजना के अंतर्गत लाभ लेने के उपरांत आगामी पाँच वर्षों तक औसत उत्पादन करना अनिवार्य था। व्यवहारिक कठिनाइयों के कारण कुछ यूनिट्स इस शर्त का पालन नहीं कर सकी। इसके कारण सीएसटी एक्ट के अंतर्गत ऐसी इकाइयों के विरुद्ध मांग कायम की गई है। वर्तमान में ऐसी अधिकांश यूनिट्स बंद हो चुकी हैं। ऐसी बंद हो चुकी यूनिट्स या बीआईएफ के बीआईएफआर के अधीन सिक घोषित हो चुकी यूनिट्स जिनके द्वारा औद्योगिक प्रयोजन के अतिरिक्त अन्य प्रयोजनार्थ भूमि का बेचान नहीं किया हो, को कर में रिबेट दिया जाना प्रस्तावित है। मनोरंजन कर वर्तमान में इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स के माध्यम से सिनेमा टिकट्स बुक करवाए करवाने पर ऐसे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स द्वारा ऑनलाइन बुकिंग सेवाओं के लिए राशि वसूल की जाती है, जिस पर एंटरटेनमेंट टैक्स देय है। इस राशि पर देय एंटरटेनमेंट टैक्स को दिनांक 1/8/2014 से मुक्त प्रदान मुक्ति प्रदान किया जाना प्रस्तावित है।
विद्युत शुल्क जयपुर शहर में लोकल ट्रांसपोर्ट की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु मेट्रो रेल का संचालन किया जा रहा है। यात्रियों को मेट्रो रेल सेवा कम शुल्क पर निरंतर उपलब्ध कराने के उद्देश्य से जयपुर मेट्रो रेल कॉरपोरेशन द्वारा मेट्रो रेल सेवाओं के संचालन व रखरखाव से संबंधित कार्यों में प्रयुक्त विद्युत ऊर्जा पर देय electricity duty, water conservation cess और अर्बन सेस से छूट दिया जाना प्रस्तावित है। पर्यटन में राज्य के पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से यह आवश्यक है कि राज्य के विभिन्न शहरों के लिए पर्यटकों को सस्ती हवाई सेवा उपलब्ध हो। इस हेतु भारत सरकार की रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम में के अंतर्गत राज्य में चला चलने वाली आरसीएस फ्लाइट्स के लिए एटीएफ की सेल पर कर की दर एक प्रतिशत किया जाना प्रस्तावित है। औद्योगिक निवेश हेतु प्रोत्साहन में राज्य के औद्योगिक निवेश को प्रोत्साहन देने के लिए रिप्स 2014 में अंतर्गत के अंतर्गत टैक्स बेस्ड इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं। जीएसटी लागू होने पर कर व्यवस्था में परिवर्तन होने से प्रोत्साहन लाभ भी प्रभावित होंगे। इस संबंध में उद्योग तथा व्यापार जगत की आशंकाओं के निराकरण हेतु राज्य सरकार के स्तर पर एक समिति गठित की गई है, जो जीएसटी के परिप्रेक्ष्य में अन्य राज्यों में औद्योगिक निवेश हेतु प्रोत्साहन व्यवस्था का अध्ययन करके अपनी सिफारिशें प्रस्तुत करेगी। सरसों राज्य का एक महत्वपूर्ण कृषि उत्पाद है। राज्य में तिलहन के उत्पादन को बढ़ावा मिले तथा काश्तकारों को उनकी उपज का उचित मूल्य राज्य में ही प्राप्त हो सके, इस हेतु राज्य में तेल उत्पादक इकाइयों में अधिकाधिक निवेश की आवश्यकता है। ऑयल मिल्स की कुछ श्रेणियों को रिप्स 2014 के अंतर्गत प्रोत्साहन लाभ उपलब्ध नहीं है। इस क्षेत्र में निवेश को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से सभी श्रेणी की ऑयल मिल्स को रिप्स 2014 के अंतर्गत लाभ दिया जाना प्रस्तावित है। रिप्स 2014 के अंतर्गत बैकवर्ड एरिया और मोस्ट बैकवर्ड एरिया में लगने वाले उद्यमियों उद्यमों को अतिरिक्त लाभ दिए गए हैं। राज्य के ऐसे पिछड़े क्षेत्रों में निवेश तथा रोजगार सृजन के अवसर को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से रिप्स 2014 के लागू होने की तारीख से निम्नानुसार अतिरिक्त लाभ दिया जाना प्रस्तावित है। भू रूपांतरण शुल्क की छूट 50 से बढ़ाकर 100 प्रतिशत। उद्यम में नियुक्ति कार्मिक जो राजस्थान के मूल निवासी हैं के संबंध में एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सब्सिडी की सीमा सामान्य श्रेणी के कार्मिक के लिए पच्चीस हजार से बढ़ाकर पैंतीस हजार रुपये और महिला एससी एसटी विशेष योग्य जन श्रेणी के कार्मिक की दशा में तीस हजार से बढ़ाकर चालीस हजार रुपये। एडिशनल इन्वेस्टमेंट सब, सब्सिडी को पिछड़े क्षेत्रों में पंद्रह प्रतिशत तथा अति पिछड़े क्षेत्रों में बीस प्रतिशत से बढ़ाकर पच्चीस पैंतीस प्रतिशत। जैसे कि मैंने पूर्व में उल्लेख किया है, जीएसटी शीघ्र लागू होना संभावित है। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए इन कर प्रस्तावों में सिगरेट पर वैट को छोड़कर VAT, CST, entry tax, luxury tax, entertainment tax अधिनियम में कोई भी नया कर लगाना जाना प्रस्तावित नहीं है। सभी प्रकार की सिगरेट पर वैट की वर्तमान दर में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि किया जाना प्रस्तावित है।
एमनेस्टी स्कीम्स में हमारा प्रयास है कि जीएसटी लागू होने से पूर्व वैट, एंट्री टैक्स आदि में बकाया मांग का अधिकाधिक निस्तारण किया जावे, जिसके लिए हमने वर्तमान वित्तीय वर्ष में कई कदम उठाए हैं, जिसमें late fee waiver scheme, new amnesty scheme 2016 व amnesty scheme for entry tax 2017 प्रमुख हैं। इन स्कीम्स के अंतर्गत लगभग 37,000 व्यवहारियों ने लाभ प्राप्त किया है। उद्योग तथा व्यापार संघ द्वारा ऐसी स्कीम्स को लागू रखने की मांग की गई है और वैट एंट्री टैक्स तथा मोटर व्हीकल एंट्री टैक्स की बकाया मांग के लिए एमनेस्टी स्कीम्स जारी किया जाना प्रस्तावित है। इसके साथ ही लग्जरी टैक्स तथा एंटरटेनमेंट टैक्स एक्ट के तहत एमनेस्टी का लाभ दिया जा सके, इस हेतु इन अधिनियमों में संशोधन किया जाना प्रस्तावित है। पंजीयन और मुद्रांक विभाग में गत वर्ष एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के विभाजन के दस्तावेजों पर स्टैंप ड्यूटी की दरों को तर्कसंगत किया गया। अब एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से भिन्न संपत्ति के विभाजन पर भी स्टैंप ड्यूटी की वर्तमान दर को पाँच प्रतिशत से घटाकर तीन प्रतिशत तथा रजिस्ट्रेशन फीस की दर को एक प्रतिशत से घटाकर पॉइंट टू फाइव प्रतिशत तथा अधिकतम दस हजार रुपये किया जाना प्रस्तावित करती हूँ। परिवार के सदस्यों द्वारा एक दूसरे के पक्ष में एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी की रिलीज डीड करने पर स्टैंप ड्यूटी में रियायत प्राप्त है। स्टैंप ड्यूटी में प्रदत्त उक्त रियायत का लाभ बुआ तथा भतीजे द्वारा निष्पादित रिलीज डीड के दस्तावेजों पर भी दिया जाना प्रस्तावित करती हूँ। देन संपत्ति बेचान की प्रक्रिया में पक्षकारों द्वारा निष्पादित अग्रीमेंट टू सेल तथा पावर ऑफ अटर्नी के दस्तावेजों पर आम जनता को स्टैंप ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन फीस में राहत प्रदान करते हुए इन दस्तावेजों पर देय स्टैंप ड्यूटी क्रमशः तीन व दो प्रतिशत को घटाकर पॉइंट फाइव प्रतिशत तथा रजिस्ट्रेशन फीस एक प्रतिशत से घटाकर पॉइंट टू फाइव प्रतिशत तथा अधिकतम टेन थाउजेंड रुपीज किए जाने की घोषणा करती हूँ। रेंट डीड के दस्तावेजों पर स्टैंप ड्यूटी की गणना के प्रावधानों को सरल करते हुए स्टैंप ड्यूटी की दरें तर्कसंगत किया जाना प्रस्तावित है। साथ ही 20 साल तक की रेंट डीड पर रजिस्ट्रेशन फीस को एक प्रतिशत से घटाकर स्टैंप ड्यूटी की राशि का 20 प्रतिशत किया जाना प्रस्तावित है। ईडब्ल्यूएस तथा एलआईजी श्रेणी के व्यक्तियों को प्राथमिकता से आवास उपलब्ध कराने के उद्देश्य से मुख्यमंत्री जन आवास योजना 2015 के तहत अर्बन लोकल बॉडीज के साथ साथ प्राइवेट डेवलपर्स द्वारा पात्र ईडब्ल्यूएस तथा एलआईजी को सीधे आवंटित आवासीय यूनिटों के दस्तावेज पर भी निर्धारित शर्तों की पूर्ति करने पर स्टैंप ड्यूटी में क्रमशः 60 परसेंट प्रति सिक्सटी परसेंट तथा 30 परसेंट रियायत प्रदान करने की घोषणा करती हूँ। गत बजट में लोन डॉक्यूमेंट्स विदाउट पोजेशन पर स्टैंप ड्यूटी में रियायत प्रदान करते हुए स्टैंप ड्यूटी पॉइंट वन फाइव प्रतिशत तथा अधिकतम 10 लाख रुपए निर्धारित की गई थी। उद्योगों के विकास तथा आवासों के निर्माण हेतु सस्ती दर पर ऋण उपलब्ध करने के उद्देश्य से मैं इन दस्तावेजों पर स्टैंप ड्यूटी की अधिकतम सीमा को 10 लाख रुपए से घटाकर 5 लाख रुपए करने की घोषणा करती हूँ।
फैमिली सेटलमेंट के दस्तावेजों पर रजिस्ट्रेशन फीस को एक प्रतिशत से घटाकर पॉइंट टू फाइव प्रतिशत तथा अधिकतम दस हजार रुपये करने की घोषणा करती हूँ। वाणिज्यिक प्रयोजनों के लिए उत्पादों के विज्ञापन हेतु निष्पादित अग्रीमेंट तथा शस्त्र अनुज्ञा पत्रों पर स्टैंप ड्यूटी की दर को तर्कसंगत किया जाना प्रस्तावित है। गत बजट में उच्च शिक्षा के लिए राजस्थान स्टार्टअप पॉलिसी के अंतर्गत राज्य में स्टार्टअप स्थापित करने के लिए तथा मुद्रा योजना के अंतर्गत non corporate small business sector को 10 लाख रुपए तक के लोन दस्तावेजों तथा वरिष्ठ नागरिकों द्वारा निष्पादित रिवर्स मॉर्टगेज के दस्तावेजों पर 31 मार्च 2017 तक स्टैंप ड्यूटी में पूर्ण छूट प्रदान करने की घोषणा की थी। इन दस्तावेजों पर स्टैंप ड्यूटी की छूट 31 मार्च 2018 तक बढ़ाए जाने की मैं घोषणा करती हूँ। राजस्थान एमएसएमई पॉलिसी 2015 के तहत राज्य के बीमार सूक्ष्म और लघु औद्योगिक इकाइयों को पुनर्जीवित करने के प्रयोजनों प्रयोजनों के लिए ऐसी बीमार इकाई की अचल संपत्ति के हस्तांतरण से के दस्तावेजों पर स्टैंप ड्यूटी में शत प्रतिशत छूट प्रदान किए जाने की घोषणा करती हूँ। दस्तावेज पंजीयन के समय भूलवश अधिक जमा स्टैंप ड्यूटी का रिफंड करने का करने तथा स्पॉइल्ड स्टैंप की राशि के रिफंड के लिए ऑनलाइन आवेदन करने तथा उसके लिए समयावधि निर्धारित करने हेतु नियमों में आवश्यक प्रावधान किए जाने प्रस्तावित करती हूँ। भारत सरकार द्वारा बीमार औद्योगिक इकाइयों के ऋणों का बैंक वित्तीय संस्थाओं से एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के पक्ष में निष्पादित असाइनमेंट डॉक्यूमेंट पर स्टैंप ड्यूटी को माफ किया गया। राज्य सरकार के स्तर से भी उक्त श्रेणी के असाइनमेंट डॉक्यूमेंट्स पर स्टैंप ड्यूटी को माफ करने संबंधी अधिसूचना जारी किया जाना प्रस्तावित है। औद्योगिक एवं व्यापारिक संगठन तथा रियल एस्टेट से जुड़े संगठनों की मांग को ध्यान में रखते हुए भूमि खरीद के दस्तावेजों पर रजिस्ट्रेशन फीस में राहत प्रदान करते हुए इसकी अधिकतम सीमा चार लाख रुपए निर्धारित किया जाना प्रस्तावित है। प्राइवेट कंपनी पार्टनरशिप फर्म या अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी के लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में कन्वर्जन के सभी प्रमाण पत्रों पर पूर्व में देय स्टैंप ड्यूटी तथा रजिस्ट्रेशन फीस की दर को कम करते हुए स्टैंप ड्यूटी 0.5 प्रतिशत तथा रजिस्ट्रेशन फी एक प्रतिशत और अधिकतम दस हजार रुपये किए जाने की घोषणा करती हूँ। गत वर्षों से रियल एस्टेट इंडस्ट्री में व्याप्त मंदी को ध्यान में रखते हुए रियल एस्टेट इंडस्ट्री तथा अन्य उद्योगों को प्रोत्साहन प्रदान करने के उद्देश्य से वाणिज्यिक भूमि के 100 वर्ग मीटर से 500 वर्ग मीटर तक के भूखंडों के मूल्यांकन पर 5 प्रतिशत तथा 500 वर्ग मीटर से अधिक क्षेत्रफल के भूखंडों के मूल्यांकन पर 10 प्रतिशत रियायत प्रदान करने की घोषणा करती हूँ। नगरीय निकायों द्वारा नियमन के पश्चात आमजन को जारी पट्टों पर स्टैंप की रियायतों को दिनांक 31 बारह 2017 तक बढ़ाने की घोषणा करती हूँ। वर्ष 2015-16 के बजट में आमजन को राहत प्रदान करने के उद्देश्य से 14 सात 2014 तक निष्पादित मध्यवर्ती दस्तावेजों पर स्टैंप ड्यूटी में रियायत प्रदान की गई थी। मैं दिनांक 14 सात 2014 तक निष्पादित ऐसे मध्यवर्ती दस्तावेजों पर इंटरेस्ट और पेनल्टी में शत प्रतिशत छूट दिए जाने की घोषणा करती हूँ।
आमजन को राहत प्रदान करने के उद्देश्य से पुराने पंजीकृत दस्तावेजों पर बकाया स्टैंप ड्यूटी की राशि दिनांक तीन तीस चार दो हज़ार सत्रह तक जमा कराने पर इंटरेस्ट एंड पेनल्टी में सौ प्रतिशत रियायत प्रदान करने की घोषणा करती हूँ। वर्तमान में development of basic infrastructure facilities तथा गोवंश संरक्षण के लिए स्टैंप ड्यूटी पर देय सरचार्ज केवल अचल संपत्ति से संबंधित कुछ दस्तावेजों पर देय है। मैं सभी दस्तावेजों पर देय स्टैंप ड्यूटी पर सरचार्ज प्रभारित किया जाना प्रस्तावित करती हूँ। लाइसेंस स्टैंप वेंडर्स को उनके द्वारा कलेक्टेड सरचार्ज की राशि पर एक प्रतिशत पारिश्रमिक देने की घोषणा करती हूँ। राजस्थान स्टैंप एक्ट की धारा पाँच में सेल, सेटलमेंट और मॉर्टगेज के ट्रांजैक्शन को पूरा करने के लिए निष्पादित एक से अधिक दस्तावेजों में से केवल एक मुख्य दस्तावेज पर ही स्टैंप ड्यूटी देय है तथा शेष सभी दस्तावेज स्टैंप ड्यूटी से मुक्त हैं। धारा पाँच में इक्विटेबल मॉर्टगेज को सम्मिलित करते हुए मुख्य दस्तावेज के अतिरिक्त निष्पादित अन्य प्रत्येक दस्तावेज पर टू हंड्रेड रुपीज स्टैंप ड्यूटी लिया जाना प्रस्तावित है। आगामी वित्तीय वर्ष में राज्य के 200 उप पंजीयक कार्यालय को ई पंजीयन सॉफ्टवेयर से जोड़ा जाना तथा 100 उप पंजीयक कार्यालयों को ई स्टैंप व्यवस्था से जोड़ा जाना प्रस्तावित है। अचल संपत्ति के दस्तावेजों के पंजीयन के समय संपत्ति के बाजार मूल्य का सही आकलन करने हेतु संपत्ति का मौका निरीक्षण राज्य के सूचना और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विकसित किए गए जीपीएस आधारित राजधारा ऐप या अन्य इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से किए जाने के लिए नियमों में संशोधन किया जाना प्रस्तावित है। स्टैम्प वेंडर्स के नए लाइसेंस तथा उनके नवीनीकरण के की आवेदन प्रक्रिया तथा निर्धारित शुल्क के भुगतान को ई पंजीयन सॉफ्टवेयर के माध्यम से ऑनलाइन किया जाना प्रस्तावित है। परिवहन विभाग में नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल से ट्रांसपोर्ट व्हीकल में कैटेगरी चेंज करने पर तथा इन वाहनों के अनापत्ति प्राप्त कर अन्य राज्यों में पंजीयन होने की स्थिति में राज्य में जमा वन टाइम टैक्स के रिफंड आवेदन की अवधि को तीन माह से बढ़ाकर छह माह किया जाना प्रस्तावित है। नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल पर वन टाइम टैक्स का निर्धारण वाहन के लिए डीलर्स द्वारा जारी इनवॉइस में दर्शाई गई कीमत के अनुसार किया जाता है। इसको अधिक तर्कसंगत बनाने के मद्देनजर मैन्युफैक्चरर या डीलर द्वारा किसी प्रोत्साहन स्कीम के अधीन या अन्यथा दिए गए किसी डिस्काउंट, छूट या रियायत को एक्सक्लूड करते हुए वन टाइम टैक्स आरोपित किया जाना प्रस्तावित है। गत वर्ष 12,000 किलोग्राम ग्रोस व्हीकल वेट तक के भार वाहन तथा 13 सीट तक बैठक क्षमता वाले प्राइवेट सर्विस व्हीकल के लिए एक मुश्त कर अनिवार्य किया गया था। इस एक मुश्त कर को एक वर्ष में छह समान किश्तों में जमा कराने का विकल्प भी दिया गया था। एक मुश्त कर के दायरे को बढ़ाते हुए अब 16,500 किलोग्राम ग्रोस व्हीकल वेट तक के ट्रक और 20 सीट तक बैठक क्षमता वाले प्राइवेट व्हीकल्स, सर्विस व्हीकल्स तथा कॉन्ट्रैक्ट कैरेज बसों के लिए भी समान प्रावधान किया जाना प्रस्तावित है। कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल की नॉन ट्रांसपोर्ट कैटेगरी पर वन टाइम टैक्स की दर निर्मित यानों के लिए कीमत का सिक्स प्रतिशत तथा शैसी के रूप में क्रय वाहन पर कीमत का सेवन पॉइंट फाइव प्रतिशत एक अप्रैल दो हज़ार सात से प्रभावी है।
अब इस श्रेणी के यानों पर निर्मित यानों के लिए कीमत का सेवन प्रतिशत तथा शैसी के रूप में क्रय किए गए वाहनों पर कीमत का एट पॉइंट फाइव प्रतिशत किया जाना प्रस्तावित है। ट्रेड सर्टिफिकेट धारक व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स डीलर्स के आधिपत्य में रखे वाहनों पर कर की सीमा टू व्हीलर व्हीकल के लिए दो हज़ार रुपये प्रति हंड्रेड वाहन या उसके भाग के लिए तथा थ्री एंड फोर व्हीलर व्हीकल के लिए चार हज़ार रुपये प्रति पचास वाहन इकतीस तीन दो हज़ार से प्रभावी है। अब ऐसे टू व्हीलर व्हीकल्स के लिए चार हज़ार रुपये प्रति सौ वाहन या उसके भाग के लिए तथा थ्री एंड फोर व्हीलर्स के लिए एट थाउजेंड रुपीज़ प्रति पचास वाहन या उसके भाग के लिए किया जाना प्रस्तावित करती हूँ। गुड्स व्हीकल तथा कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल के परिवहन श्रेणी के यानों पर मोटर व्हीकल टैक्स की अधिकतम सीमा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ वार्षिक चार दस दो हज़ार दो से प्रभावी है। अब ऐसे वाहनों पर कर की अधिकतम सीमा थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ वार्षिक किया जाना प्रस्तावित है। राजस्व और उपनिवेशन विभाग उपनिवेशन क्षेत्र के किसानों को राहत प्रदान करने के उद्देश्य से इस क्षेत्र के सभी श्रेणी के आवंटियों को कृषि भूमि आवंटन के पेटे बकाया किश्तों की राशि को एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह से तीस सितंबर दो हज़ार सत्रह तक एक मुश्त राशि जमा कराने पर ब्याज में छूट दिया जाना प्रस्तावित है। स्थानीय निकाय, नगरीय निकाय और आवासन विभाग आमजन को राहत देने के उद्देश्य से नगरीय निकाय, नगर निकाय, नगर विकास न्यास, नगर राजस्थान आवासन मंडल, जयपुर, जोधपुर तथा अजमेर विकास प्राधिकरण की तरफ बकाया लीज अमाउंट एक मुश्त जमा कराए जाने पर देय ब्याज राशि में हंड्रेड परसेंट की छूट दिया जाना प्रस्तावित है। इस छूट का लाभ दिनांक एक चार दो हज़ार सत्रह से तीस सितंबर दो हज़ार सत्रह तक प्रभावी रहेगा। विकास प्राधिकरणों, नगर विकास न्यास, राजस्थान आवासन मंडल द्वारा एक एक दो हज़ार एक से E W S L I G के आवंटित आवासों की बकाया किश्तों की राशि आवंटियों द्वारा दिनांक इकतीस बारह सत्रह तक एक मुश्त करने जमा करने पर इंटरेस्ट तथा पेनल्टी में शत प्रतिशत की छूट दिया जाना प्रस्तावित है। आमजन को राहत देने के उद्देश्य से नगर निकायों की तरफ बकाया अर्बन डेवलपमेंट टैक्स जमा कराए जाने पर देय ब्याज तथा पेनल्टी की राशि में शत प्रतिशत छूट दिया जाना प्रस्तावित है। इस छूट का लाभ एक चार दो हज़ार सत्रह के तीस सितंबर दो हज़ार सत्रह तक प्रभावी रहेगा। घरेलू श्रेणी के उपभोक्ताओं को राहत प्रदान करने के उद्देश्य से दिनांक इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह तक की जल प्रभार शुल्क के पेटे बकाया राशि एकमुश्त जमा कराए जाने पर इंटरेस्ट और पेनल्टी में शत प्रतिशत छूट दिया जाना प्रस्तावित है। यह छूट तीस जून दो हज़ार सत्रह तक बकाया राशि एकमुश्त जमा कराए जाने पर देय होगा। आधारभूत संरचना का विकास। दस्तावेज के पंजीयन में आमजन की सुविधा हेतु उप महानिरीक्षक कार्यालय भीलवाड़ा, बांसवाड़ा तथा उप पंजीयक कार्यालय कोटा प्रथम, लूनी, जैसलमेर, उदयपुर प्रथम तथा द्वितीय, राजसमंद, मालपुरा, निवाई, चाकसू, शाहपुरा, सांगानेर, सांगानेर प्रथम तथा द्वितीय तथा भिवाड़ी के नवीन भवनों का निर्माण कराया जाना प्रस्तावित है।
वाणिज्यिक कर विभाग के जयपुर स्थित संभागीय कर कार्यालय में अतिरिक्त भवन का निर्माण कराया जाना प्रस्तावित है। उदयपुर आबकारी मुख्यालय में अतिरिक्त भवन निर्माण, कोटा में ईओ ईपीएफ कार्यालय, गंगानगर में डीईओ कार्यालय, झुंझुनू, गंगानगर, चूरू, नागौर, बारा, कोटा में एईओ ईपीएफ कार्यालय तथा नागौर और कोटपुतली में पीओ ईपीएफ कार्यालय के भवनों का भी निर्माण कराया जाना प्रस्तावित है। इन कर प्रस्तावों से लगभग 40 करोड़ रुपए की अतिरिक्त आय संभावित है तथा 200 करोड़ रुपए से अधिक की राहत की दी गई है। इन कर प्रस्तावों के अतिरिक्त कुछ अधिनियमों के प्रावधानों से भी संशोधन प्रस्तावित है। इन संशोधनों के संबंध में विस्तृत उद्देश्य और प्रयोजन वित्त विधेयक में वर्णित है। इन प्रस्तुत कर प्रस्तावों और घोषणाओं की क्रियान्विति हेतु तथा कुछ और अन्य प्रयोजनार्थ की अधिसूचनाएं जारी की जा रही हैं। संशोधित अनुमान 2016-17 बजट अनुमान 17-18। मैंने वर्ष 2016-17 के बजट भाषण में सदन को अवगत कराया था कि भारत सरकार द्वारा विद्युत वितरण कंपनियों के रिवाइवल के लिए लागू की गई उदय योजना के तहत वर्ष 2015-16 एवं 16-17 के लिए के में लिए गए डेट को राजकोषीय घाटे में सम्मिलित नहीं किया जाना है। उदय योजना का राज्य के वित्तीय मानकों पर होने वाले प्रभाव को दर्शाने के लिए राज्य के बजट में विभिन्न फिस्कल इंडिकेटर्स को उदय योजना के प्रभाव सहित और उदय योजना के प्रभाव के बिना दिखाया गया है। उदय योजना के प्रभाव के बिना संशोधन अनुमान वर्ष 2016-17 का संक्षिप्त विवरण निम्नानुसार है। राजस्व प्राप्तियां one lakh sixteen thousand four twenty seven crore seventy six lakhs, राजस्व व्यय one lakh twenty five thousand two sixty six crore seventeen lakhs, राजस्व घाटा eight thousand eight hundred thirty eight crore forty one lakhs, पूंजी खाते में प्राप्तियां thirty two हजार thirty two thousand ninety crore चौबीस लाख लाख रुपए, पूंजी खाते में व्यय twenty three thousand two hundred forty crore fifty one lakh, पूंजी खाते में आधिक्य आठ हजार eight hundred forty nine crore seventy three lakh रुपए। उदय योजना के प्रभाव को सम्मिलित करते हुए संशोधित अनुमान वर्ष 2016-17 का संक्षिप्त विवरण निम्नानुसार है। राजस्व प्राप्तियां एक लाख सोलह हजार four twenty seven crore seventy six lakh rupees, राजस्व व्यय one lakh thirty four thousand two sixty six crore seventeen lakh rupees, राजस्व घाटा seventeen thousand eight hundred thirty eight crore forty one lakh rupees, पूंजी खाते में प्राप्तियां fifty four thousand four hundred sixty two crore forty four lakh rupees, पूंजी खाते में खाते में व्यय thirty six thousand six hundred twelve crore seventy one lakh rupees, पूंजी खाते में आधिक्य seventeen thousand eight hundred forty nine crore seventy three lakh rupees.
उदय योजना के अंतर्गत राज्य सरकार द्वारा कुल 62,421 करोड़ 96 लाख रुपीस का डेट लिया गया है। इस योजना के अंतर्गत डिस्कॉम्स को वर्ष 2015-16 तथा वर्ष 2016-17 में डेट के रूप में जो राशि उपलब्ध कराई गई है उसमें से 12,000 करोड़ रुपए की ग्रांट में कन्वर्जन के कारण तथा उदय योजना में राज्य सरकार द्वारा लिए गए डेट पर ब्याज भुगतान के कारण वर्ष 2017-18 में राजस्व घाटा होना अनुमानित है। इस आधार पर आय विवेक अनुमान वर्ष 2017-18 का संक्षिप्त विवरण निम्नानुसार है। राजस्व प्राप्तियां one lakh thirty thousand one sixty two crore seven lakhs, राजस्व व्यय one lakh forty three thousand six hundred ninety crore ten lakhs, राजस्व घाटा thirteen thousand five hundred twenty eight crore three lakhs, पूंजी खाते में प्राप्तियां fifty one thousand six hundred fifty three crore sixty four lakhs, पूंजी खाते में व्यय thirty eight thousand sixty three crore eighty lakhs, पूंजी खाते में आधिक्य thirteen thousand five hundred eighty nine eighty four lakh rupees. राजकोषीय घाटा वर्ष 2017-18 के ब्याज अनुमानों में राजकोषीय घाटा 24,753 करोड़ 53 लाख रुपए अनुमानित है, जो कि जीएसडीपी का 2.99% है। वर्ष 2016 में राजस्थान एफआरबीएम एक्ट 2005 में राजकीय प्रत्याभूति प्रत्याभूतियों की सीमा निर्धारित की गई थी। वर्ष 2016-17 के संशोधन अनुमानों के अनुसार राजकीय प्रत्याभूतियां सीमा के अंतर्गत रहना अनुमानित हैं। मैं वर्ष 2017-18 का वार्षिक वित्तीय विवरण सभा पटल पर रख रही हूं। साथ ही राजस्थान एफआरबीएम एक्ट 2005 की अपेक्षा अपेक्षानुसार मध्यकालिक राजवित्तीय नीति विवरण, राजवित्तीय नीति युक्त विवरण एवं प्रकटीकरण विवरण में सभा पटल पर रख रही हूं। अन्य बजट पत्रों के साथ अनुदान की मांगें भी प्रस्तुत की जा रही हैं। और अंत में प्रदेश की जनता को यह बजट समर्पित करते हुए ये कहना चाहती हूँ कि जनता के वादे को निभाने की कोशिश की मैंने, जनता के वादे को निभाने की कोशिश की मैंने, उसके हर हर्फ को इबादत बनाने की कोशिश की मैंने। मेरे हाथ में जो दस्तावेज है पुख्ता साबुत है इसका, पुख्ता सबूत है इसका। मेरे हाथ में जो दस्तावेज है पुख्ता सबूत है इसका कि हर जख्म पर मरहम लगाने की कोशिश की है मैंने। इन्हीं भावनाओं के साथ मैं बजट प्रस्तावों को स्वीकृत करने की संस्तुति के साथ माननीय सदन के विचारार्थ व अनुमोदनार्थ प्रस्तुत करती हूँ।
श्रीमती Vasundhra Raje मुख्यमंत्री राजस्थान राज्य के आय व्यय अनुमान वर्ष 2017-2018 का उपस्थापित कर, करेंगी और उसे सदन की मेज पर रखेंगी।
मैं आप अध्यक्ष महोदय, मैं आपकी अनुमति से राजस्थान राज्य के आय विवेक अनुमान वर्ष 2017-18 की उपस्थापना करती हूँ एवं इसे सदन की मेज पर रखती हूँ।
पुनर्स्थापित किए जाने वाला विधेयक श्रीमती Vasundhra Raje प्रभारी मंत्री राजस्थान वित्त विधेयक 2017 को पुनः स्थापित करने की आज्ञा के लिए प्रस्ताव करेंगी।
अध्यक्ष महोदय, मैं आपकी अनुमति से राजस्थान वित्त विधेयक 2017 को पुरस्थापित करने की आज्ञा के लिए प्रस्ताव करती हूँ।
जो पक्ष में हो हाँ कहे, जो विपक्ष में हो ना कहे। हाँ पक्ष जीता, हाँ पक्ष जीता, जोरदार तरीके से बोले। विधेयक को पुनर्स्थापित करने की आज्ञा प्रदान की गई। प्रभारी मंत्री विधेयक को पुनर्स्थापित भी करेंगी।
अध्यक्ष महोदय, मैं आपकी अनुमति से राजस्थान वित्त विधेयक 2017 को पुरस्थापित करती हूँ।
सदन की बैठक गुरुवार दिनांक 9 मार्च 2017 के प्रातः 11 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है।